दोस्तों, अगर आप एक बजट में वेब कैमरा देख रहे हो आपके डे टू डे यूज़ के लिए या फिर आपके ऑफिस वर्क के लिए, तो मैं आपके लिए एक मस्त ऑप्शन लेकर आया हूँ। ये है Hikvision का DS-U02 webcam. इस webcam के बारे में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, इसके एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस और इसकी प्राइस। इसकी प्राइस जो है काफ़ी अट्रैक्टिव दी गई है। प्राइस जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों बॉक्स से। बॉक्स के ऊपर आपके सामने वाले साइड में दिख जाएगी प्रोडक्ट की इमेज, उसके नीचे जो है वो 1080p HD web camera का ब्रांडिंग दिया गया है। ऊपर की तरफ अगर आप देखोगे तो Hikvision का आपको ब्रांडिंग दिख जाएगा। बॉक्स की क्वालिटी अगर आप देखोगे दोस्तों तो सो-सो है, इसमें ज़्यादा कुछ आपको मिलेगा भी नहीं, सिर्फ webcam मिलेगा और एक स्टार्ट ऑफ गाइड मिल जाएगा। तो आते हैं दोस्तों मेन प्रोडक्ट पे, जो कि है हमारा webcam. Webcam के आगे की तरफ आपको सेंसर मिल जाएगा। सेंसर के सरकमफ्रेंस पे आपको दिख जाएगी एक रिंग। रिंग जो है उसको एक अच्छा सा डिज़ाइन दिया गया है, तो webcam जो है वो दिखने में भी थोड़ा बहुत अच्छा दिख जाए आपको। अगर आपको ये डिज़ाइन जो है वो सही में अच्छा दिख रहा है कि नहीं, मुझे कमेंट्स में बताइएगा। सेंसर के दोनों तरफ आपको मिल जाते हैं एक एक माइक, तो इसमें आ गए दो माइक, इसमें भी एक स्टेरियो फंक्शन दिया गया है और एक एलईडी लाइट भी आ जाएगा। एलईडी लाइट जो है वो रेड कलर में ग्लो करता है जब भी, भी आप पावर ऑन करते हो इसको, यानी आप प्लग इन करते हो। दोस्तों कैमरा का जो है वो दिया गया है पैन एंड टिल्ट की एडजस्टेबिलिटी। तो अगर आप कौन से भी कोने में अगर फोकस करना चाहते हो आपके कैमरा को तो आसानी से कर पाओगे। अगर आप आपके फैमिली कॉल पे हो और आपको दिखाना है कि आपका डॉग क्या हरकत कर रहा है, तो ये भी आप दिखा सकते हो, क्योंकि इस कैमरा में हॉरिजॉन्टल प्लेन पे ये कैमरा 360 डिग्री घूम जाता है, तो इसके वजह से ये एक और एडजस्टेबिलिटी का फैक्टर जो है वो ऐड हो जाता है। अगर Build Quality के बारे में बात करेंगे तो प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छी Build Quality आपको यहाँ पे दिख जाती है और एडजस्टमेंट जो है वो थोड़ा बहुत आपको बीच-बीच में अटक रहा है ऐसे लग जाएगा, पर ज़्यादा कुछ इसमें कंप्लेंट करने जैसे कुछ नहीं है। ये सेम चीज़ आपके क्लैम्प को भी लागू होती है। क्लैम्प जो है थोड़ा हार्ड है यहाँ पे और वो कभी-कभी आपको लग सकता है कि ये अटक रहा है, पर अगेन ज़्यादा कंप्लेंट करने जैसे कुछ है नहीं। एक और सही चीज़ दी गई है Hikvision के DSU कैमरा में, वो है ट्राइपॉड का माउंट। तो अगर आप आपके टेबल पे या फिर लैपटॉप या फिर पीसी पे ये माउंट नहीं करना चाहते तो आप सीधे-सीधे आपके ट्राइपॉड पे माउंट कर सकते हो। तो अगर आपको सामने मीटिंग में वगैरह ये कैमरा अच्छे एंगल पे रखना है तो वो भी आसानी से कर पाओगे। तो आते हैं कैमरा की Cable पे। ये Cable जो है वो डिटैचेबल बिल्कुल नहीं है, पर अगर आप इसकी थिकनेस देखोगे तो काफ़ी अच्छी थिकनेस यहाँ पे आपको मिल जाएगी। पर एक मुझे ये ड्रॉबैक लगता है कि ये Cable जो है थोड़ी हार्ड लगती है, पर एडजस्टेबिलिटी काफ़ी दी गई है, पर थोड़ी सी हार्ड लग जाती है, तो लॉन्ग टर्म में ये क्रैक हो सकती है। वायर की दूसरी तरफ आपको मिल जाएगा USB टाइप ए का पोर्ट। तो दोस्तों आते हैं Technical Specifications पे। इसका सेंसर जो है वो दिया गया है 2 मेगापिक्सल का। इसमें ऑडियो और वीडियो जो है वो आपको मिल जाएगा 1080p में। इसमें स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया कि बिल्ट इन माइक्रोफोन्स आते हैं, वो भी दो दो।
88 degree wide angle field of view है, यानी आपको पिक्चर जो है वो काफ़ी वाइड एंगल यहाँ पे देखने को मिल जाने वाला है। ये कैमरा जो है वो कंपैटिबल है विंडोज़, मैक और क्रोम के साथ। ये कैमरा चलाने के लिए आपको अलग से कोई ड्राइवर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है या फिर ये कैमरा खुद से अलग से कोई ड्राइवर इंस्टॉल नहीं करने वाला, तो आसान सा प्लग एंड प्ले एबिलिटी यहाँ आपको दी गई है। अगर आप ये कैमरा पीसी के साथ कनेक्ट करना चाहते हो तो आप आराम से कर पाओगे, क्योंकि इसकी लेंथ जो है वो है 1.5 मीटर्स।
दोस्तों ये फुटेज जो है वो है लो लाइटिंग कंडीशंस में। अभी लाइट का सोर्स जो है वो हमारे स्टूडियो में से आ रहा है और खिड़की जो है वो थोड़ी बहुत खुली है, तो सिर्फ इन दो सोर्सेज में से लाइट आ रहा है, बाकी कौन से भी लाइट शुरू नहीं है। तो यहाँ पे लो लाइट कंडीशन में आप देख सकते हो कि बहुत बुरा परफॉर्मेंस नहीं है एक्चुअली। काफी आप प्लांट्स वगैरह भी देख सकते हो, मेरा चेहरा भी देख सकते हो। तो विंडोज सेटिंग्स में जाके मैं वापस सेटिंग्स बदल लूंगा और वापस आपको दिखाऊंगा कि फुटेज कैसे आ रहा है। तो दोस्तों ये है फुटेज लो लाइटिंग कंडीशंस में, पर मैंने विंडोज में जाके सेटिंग्स कम कर ली है, ब्राइटनेस मैंने थोड़ा बढ़ाया है, कॉन्ट्रास्ट कम करा है। तो दोस्तों ये फुटेज में जो भी आवाज आप सुन रहे हो मेरी, ये कैमरा के थ्रू ही सुन रहे हो, सारे फुटेज में कैमरा का माइक ही यूज हुआ है। पर यहाँ पे लो लाइट में आप काफी ज्यादा देख पा रहे हो अभी भी सेटिंग चेंज करने के बाद बहुत अच्छा लो लाइट परफॉर्मेंस इसका दिया गया है। तो प्राइस के लिए बहुत जस्टिफाइड webcam यहाँ पे मिल जाता है आपको। दोस्तों मैंने सेटिंग्स जो है वो वापस रीसेट कर दिया है और मैं अभी बैठा हूँ नॉर्मल लाइटिंग कंडीशंस पे। तो मैंने स्टूडियो लाइट्स ऑफ करी है। हमारे स्टूडियो में ऊपर एक लाइट है, सिर्फ वही लाइट अभी शुरू है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि पिक्चर क्वालिटी कैसी आ रही है। सैचुरेशन मुझे पर्सनली थोड़ा ज्यादा लग रहा है, तो थोड़े पॉइंट्स पे आपको एक्सपोजर जो है थोड़ा ज्यादा लग रहा होगा। तो थोड़े बहुत विंडो सेटिंग्स में जाके मैं सेटिंग्स चेंज करूंगा कैमरा के और वापस आपको दिखाऊंगा कि फुटेज कैसे आया है। तो दोस्तों विंडो सेटिंग्स मैंने चेंज कर ली है, ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट और सैचुरेशन सारी चीजें मैंने थोड़ी थोड़ी कम करी है, बहुत ज्यादा भी नहीं। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत अभी भी आप ओवर एक्सपोजर देख सकते हो, मे बी लाइट सोर्स ऊपर है इसके वजह से ये प्रॉब्लम है। तो थोड़ा फ्लिकरिंग जो है ये यहाँ पे आपको दिख जाने वाला है, पर ज्यादा प्रॉब्लमेटिक एज सच नहीं लग रहा। दोस्तों ये फुटेज जो है वो है अंडर स्टूडियो लाइटिंग। मैंने यहाँ पे दो बड़े बड़े लाइट लगा के रखे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा चेहरा जो है वो काफी ओवर एक्सपोज्ड है, पीछे के प्लांट्स जो है वो काफी अच्छे यहाँ पे दिख रहे हैं। अब विंडोज में जो है आप आईएसओ सेटिंग्स वगैरह चेंज कर पाते हो, तो उसके द्वारा मैं सेटिंग्स चेंज करूंगा और आपको वापस एक वीडियो दिखाऊंगा under the same lighting conditions. तो दोस्तों ये फुटेज है मैंने विंडोज की सेटिंग्स चेंज करने के बाद। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे चेहरे पर ज्यादा ओवर एक्सपोजर नहीं दिख रहा है। मैंने कॉन्ट्रास्ट भी कम कर दिया है, तो ब्लैक जो है वो ज्यादा ब्लैक आपको दिखेंगे नहीं, तो इसके वजह से ओवरऑल एक अच्छा पिक्चर बन के आ रहा है। अगर आप ऐसे लाइट में बैठने वाले हो काम करने के लिए या फिर वीडियो कॉल्स करने के लिए, तो आपको थोड़ा सा फ्लिकरिंग जो है जो आपको स्क्रीन पे अभी दिख रहा होगा वो थोड़ा दिखने वाला है।
तो इसका कंक्लूजन क्या होता है? अगर आप बजट पे हो और एक कैमरा चाहते हो जिसमें काफ़ी ज़्यादा एडजस्टेबिलिटी दी गई है और इसकी पिक्चर क्वालिटी भी बहुत ख़राब नहीं है, तो 1100 से 1200 के बीच में आपको ये कैमरा जो है वो अमेज़न पे मिल जाएगा। अमेज़न की लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है। अगर आप इस पे ऑफर्स चेक करना चाहते हो तो उसी डिस्क्रिप्शन वाले लिंक पे आपको ऑफर्स भी दिख जाएंगे। पर इसका एक ही ड्रॉबैक है कि अगर आप प्लग्ड इन रखते हो इसको काफ़ी देर तक तो इसकी बैक साइड जो है वो थोड़ी हीटअप हो सकती है। पर ओवरऑल ये कैमरा जो है वो थाउजेंड टू ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ के रेंज में काफ़ी अच्छा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करिए और techydada को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।